हेलो ब्यूटिफुल्स वेल्कम बैक मैं चैनल दोस्तों अपने बालों पर यह लगाईए और अपने बालों को आप जटपट काला कीशिए जी हां एक दर नैश्रल है आप कह सकते हो कि हां यह एक नैश्रल डाई है जो कि आपके बालों को नुकसान नहीं पहुचाएगी और आपके बालों को जटपट काला कर देगी और यह जितने दिन तक आप रख सकते हो जब तक यह वाश नहीं करते तब तक यह आपके बाल काली ही रहेंगे तो बहुत ही इजी है इसको बनाना और जो इसको यूज़ कीचिएगा और मुझे इसका फीटबैक जो दीचिएगा न्यू है तो सब्सक्राइब कीचे और ज्यादा ज्यादा शेयर कीचे तो चली मैं आपको बताती हो आपको इससे बनाना कैसे है तो इसको बनाने के लिए सबसे पहले आपने लेना है कपूर यह पूज़ा वाला कपूर है तो आपको यहां पर दो कपूर लेने हैं और चार्कोल सेकेंड हमारा चार्कोल है यह जो कोकोनेट की शेल्स होते हैं उसके छिलकों को आप जला लीचिए लोही की कढ़ाई में और उसको अच्छी तरह से पीस लीचिए दबाते हुए करोगे आप यह आराव से पाउडर इसका रैडी हो जाएगा बहुत ही इसली बन जात से यह वर्क करता है तो आपने बस उसके छिलकों को भी यूज़ करना है वह भी बहुत ही अच्छी होते हैं यह हमारे बालों के लिए स्किन के लिए हैल्थ के लिए सभी चीजों के लिए अच्छा है कई बार ऐसा होता है कि हमें अचानक से कहीं बाहर जाना पड़ता है और साथ ही साथ इसका प्लस पॉइंट यह है कि आपके बालों को बिल्कुल भी नुकसान नहीं पहुचाएगी और तुरंथ ही काला कर देगी तो डाइस से भी बच गए हम अपने हार्मफुल डाइस से बच गए और हमारे बाल नैश्रल डाइस से काली भी हो गए तो इसको को यूज ना कीचिए और इतना अच्छा है ना फ्रेंट्स काफी में को इसका बहुत ही अच्छा रिजल्ट देखने को मिला और हां एक बात और आप ऐसा बिल्कुल भी ना सोचीगा कि हम कपूर को अपने बालों पर लगा नहीं सकते हैं उसको यूज नहीं कर सकते बालों पर अगर आपको कोई भी डाउट है ना तो आप जस्ट गूगल में जाए और उसको चेक कीचिए आपके साही डाउट्स सॉल हो जाएंगे कपूर से लेकर जितने भी आपके डाउट है वह सभी दूर हो जाएंगे तो जरू है और यह बहुत ही अच्छी रेमेडी है इतनी अची तरह से वर्क करती है ना हमारे बालों को और आप जितने दिनों तक इसको फॉर फाइव देज तक अराम सबने बालों पर लगे रहे सकते हो चाहे आपकी दाड़ी हो मूचे हो आप उसमें भी लगाना चाहते हो तो लगा लीजिए अपने सिर के बालों भी लगा सकते हो तो देखी कपूर जलने तक मैंने इसको अची दासे बर्न किया आपने स्टील की कटोरी में यह यूज करना है काचकी में मत कीजिएगा क्योंकि वो तूटने का डर रहता है तो इसलिए मैंने इसमें किया और बस इसको जलाना है और इसको थोड़ा ठंडा कर लीजिएगा क जितना यूज करोगे आप उसी टाइम बनाईए और यूज कीजिए आप एकी साथ इसको धेर सारा पाउडर बना करके कपूर जला करके एर टाइट कंटेनर में आप किसी भी रख लीजिए और कहीं भी जाने से पहले आप लगाईए और बस निकल जाईए तो अब आपने एड करना है अलोएडा जेल मार्किट वाला आप कोई भी ले सकते हो जो भी आपके पास है बस प्लांट वाला यूज नहीं करना है तो वह अपने अकॉर्डिंग इसमें डाल दीजिए जितना पाउडर लिया तो आप उतना ही जल डालिएगा जितनी थिकनेस आप चाहते हो थिक चाहते हो थोड़ा सा तो इसको थोड़ा सा कम डालिएगा नहीं तो आप लिक्विड तो ना ही लगाए तो बैटर है क्योंकि सुखने में टाइम लगेगा तो इसलिए थोड़ा सा थिक रखी जैसे कि मैंने रखा है रेनी ना हो यह और फिर यह देखिए कितना अगे बाल चाहते हो तो इसमें हलकी से आप काफी भी डाल सकते हो आपको ब्राउन का टेक्शेर मिल जाएगा जैसे कि कई हो के बाल ब्राउन होते हैं तो वैसा भी हो जाएगा तो मैंने यहाँ पर अभी सेम्पल किया है और यह देखे मेरे कोई-कोई बाल यहां पर है तो में कैमरे में शो नहीं होता है तो इसलिए मैं यह जब करते हुँ नैशनल चीजी करते हुआ और अपने बालों को काला बनाए रखती हुआ क्यूक्य दोस्तों मेरे बाल सफेद हैं इसलिए यह जब सक vết contractors और रही हुँ अगर काले होते ना यह सब चीजे म colorbeam नहीं करती तो इसलिए मैं इस सब को यूज करके अपने बालों को काला बना के रखती हूं तो नैशनल चीजी यूज कीजिए इन सब डाइव से बच्चिए क्योंकि यह बहुत ही ज्यादा हामफुल होता है बस इसको लगाई और इसको सूखने दीजिए और जब भी आपने यह वाश करने हैं तभी आप कीचिएगा तभी यह सारा कलन निकल जाएगा मतलब कि कुछ दिन बाद आप यह वाश कर सकते हो तो आई होप दोस्तों आप सबको आज की वीडियो काफी पसंद आई होगी तो लाइक जो कीचिएगा भर भर के शेयर किजी जिता भी आप कर सक करते हो आप सबका प्यार जो लगता है और सब्सक्राइब कीचिए तो मिलती हो आप से न्यू और अच्छी अच्छी वीडियो के साल टिल देंट टेक क्या एंड ठैंक्स सो मच गाइस पर वाचिंग इस वीडियो बाई